Jai hind, नमस्कार, मैं हूं अजय। आज मैं आपको WPC Dor दिखा रहा हूं, जो कि पूरा solid WPC Dor है। सॉलिड का मतलब हो गया पूरा भरा हुआ WPC Dor है, इसके अंदर खालीपन कहीं कुछ भी नहीं है। इस डोर को जब आप अपने Bathroom में use करेंगे तो भाई जो कब्जे लटकने लगते हैं, हैंडल उखड़ने लगता है वगैरह वगैरह होने लगता है, वो सब समस्या भाई आपके साथ नहीं आएगी। जो हल्के वाले डोर भी आपको WPC के मिलते हैं, जो कि बिल्कुल एक पतली सी लेयर होती है, अंदर पूरा खाली होता है, तो वो सब में भाई कब्जे निकलने लगते हैं और जो हैंडल वैंडल वगैरह निकलने लगता है। तो ये चीज़ जो है भाई बेस्ट है। हाँ, थोड़ी सी कॉस्ट इसकी ज़्यादा है, बट ये भाई लाइफ टाइम छुट्टी हो जाएगी। और ये टेक्सचर के साथ में आता है और इसके ऊपर जो भाई लेमिनेट वगैरह जो कुछ भी है कंपनी करके आपको देती है और कई कलर के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। और ज़रूरी नहीं आप इसी कंपनी का लो, जो भी आपको अच्छा लगे, जो भी आपके price में आए और जो भी आपको जो है सॉलिड लगे, ठीक है। जो भी सॉलिड होता है, जिसकी डेंसिटी अच्छी होती है, जिसका वेट ज़्यादा होता है, आप उस कंपनी भी यूज कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं भाई जो कंपनी दिखाई दे रही है यही यूज करो आप, ठीक है। तो ऐसे में अगर आप इस प्रकार के डोर अपने Bathroom में लगवाते हैं तो आपकी सारी समस्या दूर हो जाएगी, क्योंकि प्लाईवुड के जो डोर होते हैं भाई दो चार साल के बाद नीचे से वो सड़ने लगते हैं। जब वो सड़ने लगते हैं तो भाई जाहिर सी बात है चेंज करना पड़ता है। तो ये जो एक बार लगाने के बाद आप मान के चलिए कि तीस चालीस साल पचास साल तक छुट्टी हो जाएगी, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और इसको अच्छे तरीके से प्रॉपर तरीके से लगाया जाए तो कोई भी समस्या इतनी जल्दी इसमें आती ही नहीं है, या भूल जाओ कि कोई समस्या इसमें मिलेगी आपको। और प्लाईवुड के जो डोर होते हैं भाई वो Bathroom में use नहीं करना चाहिए। बहुत से मतलब दुकानदार आपको चूतिया बनाते हैं कि मतलब ये वाटर प्रूफ है, वाटर प्रूफ है। प्लाईवुड का डोर कभी भी वाटर प्रूफ नहीं होता है, ना ही कभी हो सकता है। चाहे जितना भी केमिकल वो मिला दे कंपनी वाले, पर प्लाईवुड का डोर कभी भी वाटर प्रूफ नहीं होता है, ना प्लाई बोर्ड कभी वाटर प्रूफ होता है। बस वो वाटर प्रूफ के नाम से price रेट को बढ़ा कर आप लोगों को थोप दिया जाता है, चूतिया बना दिया जाता है, ये आप समझ लो, ठीक है। Bathroom के लिए ये बेस्ट है डोर। जो अगर आपको लगवाना है अपने रूम के लिए या बाहर के लिए, तो भाई बाहर के लिए जो लकड़ी के डोर बेस्ट होते हैं, और रूम के लिए भाई प्लाईवुड के use करके आप जो माइका वगैरह लगा सकते हैं। बट भाई Bathroom में आप ऐसे ही डोर use करिएगा तो कोई भी समस्या नहीं आएगी। मेरा काम है भाई देखो और सही जानकारी देना, सही चीज़ें आप लोगों को बताना, क्योंकि आप लोग हमारे जो कस्टमर हैं अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, ठीक है। इसीलिए भाई अच्छी अच्छी नॉलेज आप लोगों को देता रहता हूँ। मिलता हूँ किसी नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिएगा। तब तक के लिए Jai hind, Jai Bharat.